नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. आप लोग जानते हैं स्टॉक मार्केट के अंदर कुछ ऐसे स्टॉक्स होते हैं जो आने वाले समय में अपने जो इन्वेस्टर है उनको बहुत ही अच्छा रिटर्न दे देते हैं, यानी कि भैया वो मल्टी बैगर स्टॉक्स बन जाते हैं। आप लोगों के भी कमेंट आ रहे थे कि है ना अपनी जो टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस कीजिए, प्राइस एक्शन को रीड कीजिए, और अगर कोई स्टॉक्स है जो एक रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा हो और आने वाले कुछ ही महीनों के अंदर अगर वो बहुत अच्छा रिटर्न दे सकते हैं तो हमें इधर है ना रिकमेंड कीजिए। दोस्तों बहुत सारे इधर है ना टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस करने के बाद, प्राइस एक्शन जो चार्ट्स है उसको रीड करने के बाद और जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखने के बाद मुझे एक जो स्टॉक साइजर काफी ज्यादा अच्छा लगा जो इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। दोस्तों यहां पर फोर्ब्स के साथ साथ जो ईटी नाउ जैसे जो बड़े चैनल है वो भी इस जो पेनी स्टॉक्स को इधर रिकमेंड कर रहे हैं। दोस्तों उसका नाम है Visagar financial services limited. ये जो स्टॉक्स है एक रुपए के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है और आने वाले समय में ये माना जा रहा है, इसका टारगेट लगता है कि ये है ना इधर पांच या दस रुपए के आसपास है ना इधर ट्रेड कर सकता है। तो दोस्तों हम है ना इसका पूरा एनालिसिस करेंगे कि जो ये Visagar फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड का जो स्टॉक्स है ना इतना ज्यादा रिटर्न है ना कैसे दे सकता है, इसके अंदर क्या क्या इधर अपडेट आई है, ताकि आप भी है ना इधर पूरी तरह से है ना इसका एनालिसिस कर सके और भैया आप अपने हिसाब से इस स्टॉक्स के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट बना सके। दोस्तों वीसागर फाइनेंशियल कंपनी एक एनबीएफसी कंपनी है जो कि लोन देने का काम करती है, साथ में एक कंपनी है जो फाइनेंशियल एडवाइजरी और जो कॉर्पोरेट एडवाइजरी है वो भी देने का इधर काम करती है। लेकिन दोस्तों इस समय पर कंपनी के अंदर है ना जो बड़े जो डेवलपमेंट हुए हैं और साथ में कंपनी के अंदर से दो धमाकेदार जो न्यूज है ना अभी देखने को मिली है, जिससे स्टॉक्स के ऊपर ना एक बड़ा इंपैक्ट हो सकता है। कंपनी के सीईओ मिस्टर सागर कोठारी ने ईटी नाउ को जो है ना इंटरव्यू देते हुए खुलासा किया है कि जल्दी ही जो है ना Visagar financial media and film financing के बिजनेस में इधर उतरने वाली है। इनकी सिस्टर कंपनी जो तिसा स्टूडियो के साथ, तिसा स्टूडियो भारत का सबसे बड़ा पोस्ट जो है ना प्रोडक्शन स्टूडियो है, जहां कहीं जानी मानी जो फिल्म्स है और जो सीरीज का काम हुआ है। ईटी नाउ के इंटरव्यू के दौरान यह भी दोस्तों इधर खुलासा हुआ है कि इस कंपनी के जो नए बिजनेस वेंचर से कंपनी की जो प्रॉफिट ग्रोथ और जो प्रॉफिट मार्जिन है ना इधर डबल होने वाली है। वी सागर के जो प्रमोटर है आपको पता है कि जो कई सालों से तिसा स्टूडियो भी इधर है ना चला रहे हैं, इसलिए यह माना जा रहा है कि जो वी सागर का मीडिया फाइनेंसिंग वाला जो बिजनेस मॉड्यूल है ना सक्सेसफुल होगा, क्योंकि यहां पर जो कंपनी के प्रमोटर है उनको काफी ज्यादा नॉलेज और एक्सपीरियंस है इस सेक्टर का, तो इससे भी है ना जो कंपनी के स्टॉक्स के ऊपर एक पॉजिटिव इंपैक्ट देखने को मिलेगा। और जो मेरे हिसाब से जो टारगेट्स हैं दिए गए हैं पांच या दस रुपए का, मे भी है जो स्टॉक जल्दी ही इधर रीच आउट कर सकता है। दोस्तों कंपनी के सीईओ मिस्टर सागर कोठारी जी ने ईटी नाउ के साथ जो इंटरव्यू में खुलासा किया उसका जो Youtube लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, उधर जाकर आप लिंक के ऊपर क्लिक करके पूरा इंटरव्यू आप लोग सुन सकते हो और आप देख सकते हो कि कंपनी का मैनेजमेंट आगे किस तरह से ग्रो करने वाला है। तो दूसरी बड़ी न्यूज ये है कि जो अलायंस ग्लोबल ब्लैंको ने वी सागर से जो स्टेक लेने का जो प्रोसेस है वो शुरू कर दिया है। आप लोग जानते हैं कि जो अलायंस ग्लोबल ब्लैंको है जानी मानी एसेट मैनेजमेंट कंपनी है और यहां पर जो ये कंपनी है यानी जो अलायंस ग्लोबल ब्लैंको इधर जो चौबीस परसेंट है ना इधर वी सागर से स्टेक लेगी। अब अनुमान लगाया जा रहा है कि अलायंस ग्लोबल कुछ शेयर ओपन मार्केट से लेने वाली है और कुछ स्टेक्स कंपनी के जो प्रीफरेंशियल या राइट इशू के माध्यम से लेने वाली है।
दोनों ही केस में वी सागर का जो शेयर्स है ना एक रुपए से बढ़कर पांच रुपए से भी ज्यादा इधर हो सकता है। तो हमारी एनालिसिस के हिसाब से जो पैसा अलायंस ग्रुप से इधर लिया जा रहा है, वी सागर फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड इस पैसे को आगे यूटिलाइज करेगा जो इनका नया बिजनेस, जो वेंचर जो अभी इन्होंने स्टैब्लिशमेंट किया उसके अंदर। आप लोग जानते हैं कि पैसा ही पैसा इधर बनाता है। तो वी सागर फाइनेंशियल की जो मैनेजमेंट है वो काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट है अपने नए बिजनेस को लेकर कि आने वाले समय में जो इनका नया बिजनेस है इधर है ना पैसे से पैसा कमाएगा और एक अच्छा पैसा है ना उस बिजनेस से इनको इधर मिल जाएगा। दोस्तों वी सागर एक एनबीएफसी कंपनी है और जिसका मार्केट कैप सत्तर करोड़ रुपए के आसपास है। कंपनी का जो मेन बिजनेस इन्वेस्टमेंट और लोन देने का है। कंपनी के अपने जो कोर बिजनेस से काफी अच्छी जो है इनकम जनरेट कर पा रही है। वी सागर फाइनेंशियल ने इस साल लगभग चार सौ तीस परसेंट का जो नेट प्रॉफिट है वो गेन की दिया है और इसका रेवेन्यू भी लगभग दो सौ तीस परसेंट इधर बढ़ गया है। एक साल के अंदर अंदर अगर आप लोग देखोगे साल दो हज़ार बाईस में कंपनी का रेवेन्यू सत्रह करोड़ रुपए था और जो है ना नेट प्रॉफिट है मात्र चौबीस लाख रुपए था। परंतु अगर आप लोग देखोगे साल दो हज़ार तेईस में कंपनी ने इधर पचास करोड़ रुपए का रेवेन्यू और एक करोड़ तीस लाख रुपए का जो नेट प्रॉफिट है ना वो दिया है। इससे एक बात तो क्लियर हो जाती है कि कंपनी अपने बिजनेस में है ना काफी ज्यादा इधर पकड़ बना चुकी है और सूत्रों के अनुसार आने वाले क्वार्टर में भी कंपनी बहुत ही जो अच्छे रिजल्ट है इधर देने वाली है। तो अगर हम ओवरऑल बात करते हैं कंपनी के जो फाइनेंशियल रिजल्ट है बहुत ही अच्छा है। कंपनी का अगर आप टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं वो भी इधर मुझे स्ट्रॉन्ग नजर आ रहा है। साथ में जो दोस्तों इनकी मैनेजमेंट है काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट है अपने जो नए बिजनेस जो वेंचर को लेकर, यहां से एक अच्छा जो इनकम है इधर से ये लोग बना सकते हैं। साथ में आप लोग देखोगे कि है ना अपडेट भी आ रही है और जो एक मल्टी बैगर जो पेनी स्टॉक मुझे अपनी नजरों में इधर दिखाई दे रहा है। आप लोग जानते हैं कि है ना सही समय होना चाहिए भैया मल्टी बैगर स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्ट करने का, ताकि आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न मिल सके। और साथ में आप लोग देखोगे जो वी सागर फाइनेंशियल सर्विसेज का जो स्टॉक्स है ना एक रुपए के आसपास इधर ट्रेड कर रहा है, तो भैया इधर है ना जो लॉस होने के चांसेस भी है ना इधर बहुत कम हो जाते हैं। तो मेरे हिसाब से अगर हम बात करते हैं तो कंपनी का जो पोर्टफोलियो है, कंपनी का जो बिजनेस सेगमेंट है, इसके टेक्निकल और फंडामेंटल जो एनालिसिस है मुझे काफी ज्यादा इधर है ना बहुत अच्छे लगते हैं। फिर भी आप किसी भी स्टॉक्स के अंदर इधर एंट्री बनाने से पहले आप भी अपने खुद के जो है ना टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस जरूर कर लीजिए। तो मैं यहां पर एक चीज और एड ऑन करना चाहूंगा, क्या आप लोग जानते हैं कि हमारे देश यानी इंडिया में जो है फिल्म्स और जो ओटीटी यानी कि इंटरटेनमेंट जो इंडस्ट्री है फाइव ट्रिलियन डॉलर की है ना जो मार्केट कैप है ना उसको इधर है ना होल्ड करती है। और साथ में अगर आप इंडियन जो फाइनेंशियल है ना यानी हमारे देश की जो फाइनेंशियल इंडस्ट्री देखते हो वो भी बहुत ज्यादा तेजी से इधर ग्रो कर रही है। और अगर इन दोनों इंडस्ट्रियों के बीच में जो काम करने वाली कंपनी है वो कितना ज्यादा इधर ग्रो कर सकती है, आप लोग है ना इधर आइडिया लगा सकते हो। और इसी को देखते हुए दोस्तों जो अलायंस ग्लोबल जो ब्लैंको जो यूके बेस्ड जो कंपनी है एसेट मैनेजमेंट कंपनी, इसी को देखते हुए कंपनी के अंदर है ना चौबीस परसेंट जो स्टिक्स है ना इधर होल्ड करने जा रही है। तो आप लोग इधर अनुमान लगा सकते हो कि भैया आने वाले समय में जो ये स्टॉक्स है किस लेवल के ऊपर है ना इधर ट्रेड कर सकता है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से अगर मैं बात करूं तो मैं तो इसके अंदर पर्सनली ना अपनी जो होल्डिंग बनाऊंगा, अब कितनी बनाऊंगा ये तो टाइम बताएगा।
आपका दोस्तों इस स्टॉक्स के प्रति क्या कमेंट है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। अगर आप और भी इसके बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन जानना चाहते हो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा, ताकि आने वाले समय में मैं आप लोगों को अपडेट दे सकूं। फाइनली दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।